Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube चैनल जिसका नाम है Vikas31Tech पर। तो फ्रेंड्स, अगर आप एक shorts क्रिएटर हैं, आप shorts वीडियो बनाते हैं, youtube पर आपका shorts का चैनल है और आपने अपने shorts चैनल पे काफ़ी सारी shorts वीडियो बना के डाल दी हैं और फ्रेंड्स जब आपकी कोई एक वीडियो वायरल हो जाती है तो आप बहुत ज़्यादा खुश हो जाते हैं कि अब मेरे एक दो मिलियन व्यूज़ इस पर आ गए हैं तो मेरा जो शॉर्ट वीडियो का जो वॉच टाइम है वो मेरा अब कंप्लीट हो जाएगा। लेकिन जब आप मोनेटाइजेशन टैब के अंदर जाकर चेक करते हैं तो वहाँ पर आपका जो शॉर्ट वीडियो का जो वायरल हुई है वीडियो, उससे जितना भी वॉच टाइम आया है वो वहाँ पर काउंट नहीं होता और आप काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाते हैं कि ऐसा क्यों हो रहा है, मेरा शॉर्ट वीडियो का जो वॉच टाइम है वो काउंट क्यों नहीं हो रहा है। तो फ्रेंड्स, आज की इस video में मैं आपको बताने वाला हूं कि आपकी शॉर्ट वीडियो का जो वॉच टाइम है वो मोनेटाइजेशन के लिए काउंट क्यों नहीं होता, आपके उस टाइम में ऐड क्यों नहीं होता, उसका क्या कारण है, क्या रीज़न है। तो वीडियो छोटी सी है पर बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे मोबाइल फ़ोन ओपन कर लिया है और यहाँ पे मैंने अपने वाई टी स्टूडियो को ओपन कर लिया है, तो आपको भी इसे ओपन कर लेना है। मैं आपको अपनी एक वीडियो दिखाता हूँ जो मेरी शॉर्ट वीडियो वायरल हुई थी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एनालिटिक्स के अंदर जाना है हमें, ठीक है, और उसके बाद यहाँ पे आपको कंटेंट के ऊपर क्लिक करना है। कंटेंट पे क्लिक करने के बाद आपके सामने टॉप shorts का एक टैब आ जाएगा। नीचे आप देखेंगे तो यहाँ पे टॉप shorts में आपकी जितनी भी shorts वायरल हुई हैं वो यहाँ पे आ जाएंगी। तो मैंने एक ही शॉर्ट डाली हुई है इस पर और मेरी वही वायरल हो गई थी, उस पर अच्छे व्यूज़ मिले थे मुझे, ठीक है। तो मैं यहाँ पे आपको लास्ट ट्वेंटी एट डेज़ का दिखा रहा है, अभी भी इस पर व्यूज़ आ रहे हैं। तो मैं यहाँ से आपको लाइफ टाइम करके दिखाता हूँ इस पर कितने व्यूज़ आए हैं। अप्रोक्स फोर थाउजेंड के अराउंड इस पर व्यूज़ आ चुके हैं, ठीक है। तो ये अभी भी मेरी वीडियो चल रही है, इस पर कंटिन्यू व्यूज़ आ रहे हैं। आप देख सकते हैं लास्ट ट्वेंटी एट डेज़ में इस पर इतने व्यूज़ आए हैं। तो इस वीडियो पे मैं क्लिक करता हूँ और मैं आपको दिखाता हूँ कि इसका यहाँ पे हम ओवरव्यू आ गया है, इसका सारी चीज़ें हैं यहाँ पे। उसके बाद रीच में आ गए। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं how viewers find this short, मतलब मुझे इस वीडियो पे जो ट्रैफिक मिला है शॉर्ट वीडियो पे वो यूट्यूब सर्च से 89% मिला है, सजेस्टेड वीडियो से 7%, शॉर्ट फीड से 2% मिला है, चैनल पेजेस से 0.8% मिला है। तो यहाँ पे मेरी ये जो शॉर्ट वीडियो वायरल हुई है इससे मुझे जो वॉच टाइम मिला है वो यूट्यूब सर्च से मिला है, इसलिए मेरा जो जो भी वॉच टाइम इस वीडियो से आया है वो मोनेटाइजेशन के लिए काउंट हुआ है। आपका मोनेटाइजेशन के लिए काउंट क्यों नहीं हो रहा, उसका यही कारण है कि आपका जो वॉच टाइम है वो आपको यहाँ पे आप जब आके देखेंगे अपनी शॉर्ट वीडियो के एनालिटिक्स में तो यहाँ पे आपको शॉर्ट फीड से वो वॉच टाइम आता हुआ दिखाई देगा, यूट्यूब सर्च से वो वॉच टाइम नहीं मिला होगा, इसलिए वो आपके मोनेटाइजेशन टैब के अंदर काउंट नहीं हुआ है और आप परेशान हो गए हैं कि मुझे तो इस वीडियो पे एक मिलियन दो मिलियन व्यूज़ मिल गए हैं या दस हज़ार बीस हज़ार व्यूज़ मिल गए हैं, लेकिन मेरा जो इससे जो वॉच टाइम आया है वो मोनेटाइजेशन टैब में काउंट नहीं हुआ, ऐड नहीं हुआ। यही उसका मेन रीज़न होता है, क्योंकि शॉर्ट फीड में जो जितने भी आपकी शॉर्ट वीडियो जो होती है वो शॉर्ट फीड में जब जाती है वहाँ से जो भी व्यूज़ आते हैं वो मोनेटाइजेशन के लिए काउंट नहीं होते। यूट्यूब सर्च से सजेस्टेड वीडियोज़ में अगर आपकी शॉर्ट वीडियो देखी जा रही है तो वो वाले जो आपके वॉच टाइम है वहाँ से जो वॉच टाइम आएगा वो आपका मोनेटाइजेशन के लिए काउंट होता है। तो उम्मीद करता हूँ आपको अब समझ में आ गया होगा।
तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छे से समझ में आ गई होगी। अगर फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है आपके माइंड में, तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.